जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। इसमें से कुछ जानकारियां जुड़ी हैं मिनिमम गारंटी पेंशन के बारे में, जेसीओस की, ओआरएस की पेंशन किस तरीके से बढ़ाई जा सकती है मिनिमम पेंशन गारंटी यूज करके सेवन सीपीसी में, तो इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं 15 लाख अमाउंट के बारे में। एक और खबर आई है 15 लाख अमाउंट लेने के बारे में, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं अगस्त की पेंशन स्लिप के बारे में, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ जानकारियां जुड़ी हैं यूनिफाइड पेंशन स्कीम के बारे में, यानी जिनको यूनिफाइड पेंशन स्कीम मिलेगी उनकी ग्रेजुएटी किस तरीके से कैलकुलेट होगी उन सरकारी कर्मचारियों की, तो इसकी भी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। दो तीन जानकारियां और है, वो भी मैं आपको आगे दूंगा। तो दोस्तों, ये सारी जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिलते रहें और आप कंटिन्यू वीडियो देखते रहें। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी है, कांग्रेस ने कहा बीजेपी सरकार ने यूपीएस के नाम पर लॉलीपॉप थमा दिया है सरकारी कर्मचारियों को, जिसमें कोई फायदा नहीं है। एनपीएस की तुलना में सबसे बेकार स्कीम है यूपीएस। जी हां दोस्तों, कांग्रेस सरकार को कुछ ना कुछ बहाना चाहिए होता है बीजेपी सरकार पे बोलने का। बीजेपी सरकार कुछ भी लागू करे, भले ही वो अच्छा करे बुरा करे, लेकिन जो विपक्ष है वो हमेशा कुछ ना कुछ बोलता रहता है। दोस्तों, फिर से एक बार विपक्ष बीजेपी सरकार पे बरसा है। बीजेपी सरकार ने, केंद्र सरकार ने जो यूपीएस लागू किया उसके खिलाफ कांग्रेस सरकार बोल रही है कि जो यूपीएस लागू किया सरकार ने वो एक बेकार स्कीम है, उससे कोई फायदा नहीं होगा। एनपीएस से भी बेकार स्कीम है यूपीएस, ऐसा कांग्रेस सरकार कह रही है, उनके मंत्री कह रहे हैं। दोस्तों, हम राजनीति में बिल्कुल नहीं पड़ते, इसकी जो समीक्षा है यूपीएस की वो हम छोड़ देते हैं सरकारी कर्मचारियों पे, क्योंकि सरकारी कर्मचारियों को ही फायदा मिलेगा यूपीएस का, जब यूपीएस को सही ढंग से आगे चलाया जाएगा। तो दोस्तों, इसका फीडबैक देंगे सरकारी कर्मचारी, वो ही बताएंगे कि यूपीएस सही है या फिर गलत है। कांग्रेस के कहने से क्या होगा या फिर बीजेपी सरकार के कहने से क्या होगा। बीजेपी सरकार ने तो लागू कर दिया यूपीएस, लेकिन एक्चुअल में जो सरकारी कर्मचारी उसको यूज करेंगे, उसमें आएंगे, वो एक्चुअल फीडबैक देंगे, वो ही बताएंगे कि यूपीएस स्कीम है कैसी। तो इसके लिए हमें रुकना होगा, वेट करना होगा। तो दोस्तों, आपस में ये चलता रहता है, कभी बीजेपी सरकार कांग्रेस को कहती है, कभी कांग्रेस सरकार बीजेपी को कहती है, लेकिन फिलहाल हम इन मुद्दों में नहीं पड़ते। हम तो यही चाहते हैं कि आगे सरकारी कर्मचारियों के साथ और पेंशनर के साथ अच्छा ही हो, हम तो ये चाहते हैं।
चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। यूपीएस में रिटायरमेंट ग्रेजुएटी की कैलकुलेशन करते वक्त बेसिक पे के साथ साथ डीए भी इंक्लूड होगा। जी हां दोस्तों, यूपीएस में यूनिफाइड पेंशन स्कीम में जैसा आपको पता है रिटायरमेंट ग्रेजुएटी भी मिलेगी और उसी के साथ साथ लमसम पेमेंट भी दिया जाएगा, यानी एक महीने का वो दसवां हिस्सा होगा जब कोई अतिरिक्त भुगतान किया जाएगा यूपीएस के कर्मचारी को। दोस्तों इसकी रिटायरमेंट ग्रेजुएटी कैसे कैलकुलेट होगी? दोस्तों इसकी जो रिटायरमेंट ग्रेजुएटी की कैलकुलेशन है वो बिल्कुल defence से अलग है। जैसा कि defence में यूज होता है फॉर्मूला ग्रेजुएटी निकालने का, वो अलग है। बस इसमें defence के मुकाबले कुछ कम चीजें इंक्लूड होती हैं सिविल में। तो दोस्तों इसमें क्या-क्या चीजें ऐड होंगी? एक तो बेसिक पे ऐड होगी। बेसिक पे में जितना परसेंट डीए चल रहा होगा उस टाइम, रिटायरमेंट के टाइम, वो कैलकुलेट होगा, बेसिक पे प्लस डीए। फिर दोस्तों उसका टोटल और फिर उस कर्मचारी की कितनी क्वालिफाइंग सर्विस है वो ली जाएगी, फिर डिवाइड कर देंगे टू से, फिर दोस्तों उनकी रिटायरमेंट ग्रेजुएटी कैलकुलेट हो जाएगी। जो हम फॉर्मूला लगाते हैं, जो हम कैलकुलेट करते हैं अपने डिपार्टमेंट में, वो दोस्तों क्वालिफाइंग सर्विस का हम डबल कर देते हैं और डिवाइडेड बाई फोर, इस तरीके से भी कर सकते हैं, या फिर बेसिक पे प्लस डीए टोटल करेंगे और फिर जितनी क्वालिफाइंग सर्विस है वो लिखेंगे और डिवाइडेड बाई टू, तो इससे आपकी रिटायरमेंट ग्रेजुएटी कैलकुलेट हो जाएगी। तो दोस्तों ये फॉर्मूला यूज होगा यूपीएस में, जैसा कि एज यूजुअल फॉर्मूला है, पहले से चलता आ रहा है सिविल में भी। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। अगस्त की पेंशन स्लिप जारी हो चुकी है, पेंशनर्स चेक करें और डाउनलोड कर सकते हैं स्पर्श पे। जी हाँ दोस्तों, आपको बहुत पहले ही मैसेज मिल गया होगा कि आपकी जो अगस्त की पेंशन है वो स्पर्श से आपको 30 अगस्त को मिलेगी। दोस्तों कल मैंने देखा कि कल स्पर्श के पेंशनर के लिए अगस्त की पेंशन स्लिप भी जारी कर दी गई है। कुछ पेंशनर के मेरे पास मैसेज आए थे, उन्होंने कहा कि सर अगस्त की पेंशन स्लिप भी अपलोड हो गई है स्पर्श पे। तो दोस्तों आप चेक कर लीजिए और आप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं अपनी अगस्त की पेंशन स्लिप। और जो आपकी अगस्त की पेंशन मिलेगी स्पर्श से वो 30 अगस्त को मिलेगी, जैसा कि आपको मैसेज मिला था। काफी पेंशनर कह रहे थे कि सर हमें मैसेज नहीं मिला, कि हमारी पेंशन नहीं आएगी। नहीं दोस्तों, आपकी पेंशन जरूर आएगी, मैसेज कई बार आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन पेंशन आपको 30 अगस्त को मिलेगी। बाकी जो बैंक से पेंशन ले रहे हैं या फिर जो दूसरे डिसबर्सिंग एजेंसी से पेंशन ले रहे हैं, उनकी पेंशन भी 25 से या फिर 30 तारीख के बीच में मिल पाएगी, 25 से 31 तारीख के बीच में। ये मैंने आपको बता दिया। तो आप पेंशन स्लिप चेक कर सकते हैं स्पर्श के पेंशनर। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। जिन सूबेदारों को ऑनरी मिली हुई है उनको ऑनरी सूबेदार मेजर की पेंशन नहीं मिल रही। दोस्तों काफी सूबेदार हैं जिनको ऑनरी मिली हुई है, उनके मैसेज मेरे पास आते हैं कि सर हमें ऑनरी मिली हुई है लेकिन ऑनरी का बेनिफिट नहीं मिल रहा, यानी उन्हें ऑनरी सूबेदार मेजर की पेंशन नहीं मिल रही। दोस्तों ऐसे जितने भी सूबेदार हैं जिनको ऑनरी मिली हुई है और उनको ऑनरी सूबेदार मेजर की पेंशन नहीं मिल रही है, वो एक बार मुझे कमेंट कर दीजिए।
ताकि मैं उनका एक अलग से ग्रुप बना दूँ। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कुछ ऑनरी सूबेदार कह रहे थे कि हम कुछ कोर्ट केस करने की सोच रहे हैं ताकि हमें ऑनरी का बेनिफिट मिले, ऑनरी सूबेदार मेजर का बेनिफिट मिले, जिस तरीके से हवलदारों को ऑनरी नायब सूबेदार का बेनिफिट मिलता है, तो इसी तरीके से जो ऑनरी सूबेदार हैं उनको ऑनरी सूबेदार मेजर की पेंशन मिल सके, इसलिए एक ग्रुप बनाया जा रहा है। तो दोस्तों आप नीचे कमेंट कर दीजिए, फिर मैं अपने हिसाब से उनको एक ग्रुप में जोड़ दूंगा, एक ग्रुप में, फिर वो आपस में जो भी फैसला लेंगे वो फिर आपके हक में ही होगा। तो आप पहले ग्रुप बनाइए, आप कमेंट करके बताइए मुझे। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। जेसीओस, ओआरस, ऑफिसर और स्पाउस जिनको पेंशन मिल रही है, जेसीओस, ओआरस या फिर स्पाउस, वाइफ, अगर वो भारत सरकार के थ्रू कोई पेंशन ले रहे हैं तो दोस्तों उनको 15 लाख रुपए नहीं मिलेंगे, उनको नहीं मिलेंगे। ऐसा मेरे पास एक मैसेज है, साइड में आप चेक कर सकते हैं। जिन्होंने 1971 की 1965 की लड़ाई लड़ी है, लड़ाई लड़ी है, लेकिन उसके बावजूद भी वो पेंशन ले रहे हैं भारत सरकार के द्वारा, तो उनको 15 लाख रुपए नहीं मिलेंगे, चाहे वो आर्मी के हों, चाहे वो नेवी के हों या फिर वो एयरफोर्स के हों। ऐसा मेरे पास कमेंट आया। और 2-3 दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि एक साहब हैं, मतलब एक ऑफिसर है, उन्होंने भी यही बताया कि जिनको पेंशन मिल रही है वो 15 लाख रुपए लेने के हकदार नहीं है। एक मैसेज जारी हुआ है दोस्तों, आप वो मैसेज पढ़ सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। मिनिमम पेंशन गारंटी योजना 6 सीपीसी तक लागू थी। जी हाँ दोस्तों, मिनिमम पेंशन गारंटी ये सिर्फ छठे पे कमीशन तक लागू थी। 7 सीपीसी आते आते मिनिमम पेंशन गारंटी को खत्म कर दिया। दोस्तों आप अपनी मिनिमम पेंशन सर्कुलर 568 में भी देख सकते हैं, या फिर सर्कुलर 430 में भी देख सकते हैं, या फिर सर्कुलर 501 में भी दे सकते हैं। सबसे कम फायदा मिनिमम पेंशन गारंटी में मिला 6 सीपीसी में। इसी पे दोस्तों केस भी चल रहा है एएफटी चंडीगढ़ में। लेकिन दोस्तों अगर मिनिमम पेंशन गारंटी 7 सीपीसी में लागू कर दी जाती है बेसिक पे के हिसाब से, तो दोस्तों इससे आपको ज्यादा फायदा मिलेगा, जैसा कि बीर बहादुर सिंह जी भी बताते हैं, national coordinator Bir Bahadur Singh ji, voice of ex serviceman society के, उनका यही कहना है कि 7 सीपीसी में किस तरीके से मिनिमम पेंशन गारंटी को लाया जाए जिससे आपकी अच्छी खासी पेंशन बढ़ सके, ओआरएस की और जेसीओस की। इनका यही कहना है दोस्तों। इसी पे ये कुछ बातें रख के आए थे भारत सरकार के सामने कि किस तरीके से मिनिमम पेंशन गारंटी को ढाल बनाकर 7 सीपीसी में जेसीओस की ओआरएस की पेंशन बढ़ाई जाए। तो एक ये फॉर्मूला भी है मिनिमम पेंशन गारंटी का। हालांकि ये छठे पे कमीशन तक खत्म हो चुका है, 6 सीपीसी तक था ये, अब खत्म हो चुका है 7 सीपीसी में, और तभी भारत सरकार ने इसे लागू नहीं करा। इसकी जगह 7 सीपीसी की पे मैट्रिक्स या फिर कोई दूसरे फॉर्मूले वो अपनाती आई है, लेकिन मिनिमम पेंशन गारंटी का यहाँ पे कॉन्सेप्ट खत्म कर दिया। तो दोस्तों voice of ex serviceman society के नेशनल कोऑर्डिनेटर बीर बहादुर सिंह जी ने एक बार फिर से ये मुद्दा उठाया कि कहीं ना कहीं 7 सीपीसी में कुछ चेंजेस हो कुछ ऐसी चीज आए जिससे ओ आर जेसीओ को फायदा मिल सके। दोस्तों इसका कुछ टेक्निकल रीजन है, वो मैं आपको आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरीके से मिनिमम पेंशन गारंटी के फॉर्मूले को यूज करके आपकी पेंशन बढ़ाई जा सकती है सेवन सीपीसी में। ये मैं आपको आगे आने वाले वीडियोस में कुछ कैलकुलेट करके बताऊंगा, वो भी विस्तार से, सही से। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई हैं। आई होप सारी जानकारी आप अच्छे से समझी होंगी। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.